नमस्कार, चर्शी क्रष्णा, मैं आपको बहुत बहुत आवार करुंगा, आरो के भारत, स्रीकिषोरी शेवादाम द्रुदावन, आपकी शेवा में, आपके सुन्धर, सुर्व को इस्तित रखना चाहेता हैं, मैं आपकी सेवा में हूँ, आप देख रहे होंगे मेरे बालों से मेरी बड़ी सुन्दर्ता और सुवा बड़ी है, तो हमारे पास हजारों प्रसना आते हैं बालों के लिए, बालों का सफेद होना, बालों का जणना या उखड़ना, कैसे बचा जाएं इनसे मुक्ति कैसे मिले, क्योंकि बाल जीवन में आदमी को लाल से भी ज़्यादा प्यारे लगते हैं, बेटा मर जाएं लोगों को रोज होके स्वांत हो जाते हैं, पर बाल जब रोज उकड़ते हैं, इतना लोग प्यार करते बालों से, तो मैं आपको कहोना चाहूंगा, कि अगर आपके बाद होते हैं, फल खाएं, बालों के लिए, बहुत लाब मिलता है, बालों में फलों से, उसके पश्यार, बिशेस ओसेदियां भी हैं, बालों की हमारे आँसे आप मंगा सकते हैं, टॉन टैवलेट, दो गोली शुबे, दो साम को बाद जड़ना, बाद जूगया होना, सफेद हो अब भी बन्गा सकते हैं, बहुत नहीं मंगा तो acioह पे भी आप अपना इस रोग का इलाश कर सकते हैं, स्वास्त्य के लिए, आप इसे जुड़ सकते हैं, क्युवक्य को आती ही क्लूजी, क्लुजी 100 गृम का लेजी चाहिना, 200 गृम सरसों का तेल dinner laleji उसमें कलृम के ल अटिता काई तो बालों का उबर ना फृफ कम यूज गए तो इस वालों के हैं बालों के लिए सरक्ता से अच्छा भोजल फल जादा खाएं फल अधिक और बजार का जो सामानय मैदा से बना हुआ उसको बहुत कम यूज करें क्योंकि भालों के उपर उसका बहुत प्रभाव पड़ता है बहुत ज्यादा चैनीज श्रुम्स का बहुत प्रभाव है चैनीज खाने का बहु अधिसी वजल करें मुली गाजर करें टमाटर सेयो संत्रामसमी चीप को अनार केला इतनी प्रगर्दी में बगवान ने दिया है वो खाईए और अपने वालों को निलोगी बनाईए